सोशल मीडिया पर आप अक्सर हिमाचल परिवहन व निजी बस ट्रांसपोर्ट के बीच विवादों के वीडियो देखते हैं, लेकिन आज किसान न्यूज़ को एक ऐसा विवादित वीडियो मिला है जिसमें एक शख्स रात के अंधेरे में परिवहन निगम की सरकारी बस के टायर की हवा निकालते हुए CCTV फुटेज में कैद हुआ है, जिसके बाद इस मामले की शिकायत परिवहन निगम के कर्मचारी द्वारा पुलिस थाना को दी गई है। मामला हिमाचल प्रदेश के सोलन जिला का है। जिला सोलन के कंडाघाट स्थित झाझा गांव में अक्सर रात के समय सरकारी बस सोलन मुख्यालय से सवारियां लेकर पहुंचती है, जिसके बाद बस को गांव में ही खड़ा किया जा रहा था। इसी दौरान रात के अंधेरे का फायदा उठाकर अनजान शख्स बस के दोनों टायरों की हवा निकाल रहा था। यह सिलसिला लगभग पिछले दो माह से जारी था। शख्स की यह हरकत से परिवहन के अधिकारियों को बस का यह रूट बंद तक करना पड़ा था, जिसे ग्रामीणों की अपील के बाद दोबारा बहाल भी किया गया। ग्रामीणों ने टायर की हवा निकालने वाले की पकड़ के लिए CCTV कैमरे का भी सहारा लिया, जिससे यह हरकत 20 सितंबर के वीडियो में कैद हुई। सूत्रों से मिली जानकारी के तहत एक निजी बस के स्टाफ द्वारा इस घटना को अंजाम दिया जा रहा था, जिससे सरकारी बस की सवारियों को वह अपनी बस में बिठा सके। हालांकि इस घटना के वीडियो फुटेज सामने आया है, फिर भी मामले में शरारती तत्वों द्वारा इस घटना को अंजाम देने की बात पुलिस थाना कंडाघाट को शिकायत में कही गई है। आपके ग्रामीण इलाकों में भी अगर इस तरह की घटना हो रही है तो सावधान रहिए, कहीं कोई निजी ट्रांसपोर्ट का कर्मी ऐसी घटना को अंजाम ना दे रहा हो। CCTV का सहारा आप भी जरूर लीजिएगा। सोलन से किसान न्यूज़ की खास रिपोर्ट।